लगे रहो लगे रहो हाय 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 चलो ऊपर से और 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 ऊपर से।
तो आपने देखा कि कैसे दोनों घोड़े एक दूसरे से भिड़ने के लिए एकदम तैयार हैं और एक का नाम बाहुबली है तो दूसरे का नाम कटप्पा है और दोनों एक दूसरे को पूरा एकदम मतलब कंपटीशन दे रहे हैं। यह सब कुछ नजारा सोनपुर मेले का है। सोनपुर मेले में वहां पर बाहुबली और कटप्पा नाम के दो घोड़े पहुंचते हैं और वहां पर मेले के बीच में लोगों को वो अपना हुनर दिखाने लगते हैं। वे एक दूसरे से कंपटीशन करने लगते हैं कि आखिरकार कौन किसको दबा देगा, कौन किस पर बीस है। सोनपुर मेला पूरा जम चुका है। वहां पर दूसरे राज्यों से लोग अपना घोड़ा लेकर पहुंच रहे हैं कि इसको हम बेचेंगे। कुछ दिन पहले एक रॉकेट नाम के घोड़े की खबर आई थी, जो घोड़ा काफी चर्चा में आया था। इसके बाद आज बाहुबली और कटप्पा नाम के ये दो घोड़े आपस में सोनपुर मेले में कंपटीशन कर रहे, आपस में भिड़ने के लिए एकदम बेताब हैं। वहां पर नाच गाना कर रहे, दिखा रहे हैं कि किसका नाचना सबसे अच्छा है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले सोनपुर मेला तो जम चुका है, वहां पर थिएटर का नाच अलग चल रहा है, वहां पर डांस ऑर्केस्ट्रा ये सब तो रात को होता है, लेकिन दिन में घोड़ों का बाजार एकदम जमा रहता है, लोग वहां पर जाते हैं। इसी प्रकार से वहां पर बाहुबली और कटप्पा नाम के दो घोड़े पहुंचते हैं और दोनों घोड़े जब वहां पर पहुंचते हैं तो अपने पांव में घुंघरू बांध कर दोनों नाचने लगते हैं और नाचते नाचते दोनों एक दूसरे से कंपटीशन करते हैं कि कौन अच्छा नाच रहा, कौन खराब नाच रहा। वहां पर दोनों के मालिक उसका, उस घोड़े की जो रस्सी होती है उसको पकड़े रहते हैं। घोड़ा कभी अपना दोनों पैर हवा में उठाता है और वहां पर नाचता रहता है। और आगे बातचीत करने से पहले आप एक बार इस वीडियो को देख लीजिए कि सोनपुर मेले में कैसे वहां पर मजा आ रहा है, लोग वहां पर घूम रहे हैं, कैसे घोड़ा वहां पर नाच रहा है और बाहुबली और कटप्पा ये दोनों आपस में भिड़ने को कैसे तैयार हैं।
लगे रहो लगे रहो हाय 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 चलो ऊपर से और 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 ऊपर से हाय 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 ए बाहुबली चलो ऊपर से चलिए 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 एक दो एक दो एक दो एक दो एक दो।
चलिए चलिए।
तो आपने देखा कि कैसे बाहुबली और कटप्पा एक दूसरे से कंपटीशन करके एक दूसरे को दबाने के लिए एकदम बेताब है। इसी प्रकार से पूरा का पूरा सोनपुर मेला जम चुका है। हमने आपको एक रॉकेट नाम के घोड़े के बारे में बताया, हमने जिक्र किया था। वो रॉकेट नाम का घोड़ा बादाम खाता था, काजू खाता था और उसकी स्पीड इतनी थी कि देखते ही देखते रॉकेट नाम का ये घोड़ा वाकई में रॉकेट के जैसे आंख से ओझल हो जाता था। अब उसकी स्पीड सुन लीजिए, 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार की स्पीड से वो कुछ सेकेंड के अंदर दौड़ने लगता था और ये उस घोड़े की काबिलियत थी और उसका दाम कई लाख रुपए था। मतलब कि कई कई लाख रुपए के घोड़े सोनपुर के मेले में पहुंचे हैं और इसी प्रकार से बाहुबली और कटप्पा नाम के दो घोड़े पहुंचे हैं, जिनका डांस अभी आप अपने स्क्रीन पर देख रहे होंगे। वो स्क्रीन पर वीडियो चल रहा होगा जिसमें बाहुबली और कटप्पा एक दूसरे से कंपटीशन करके डांस कर रहे हैं और दोनों के मालिक उसका रस्सी पकड़े हुए हैं कि कहीं दोनों आपस में भिड़ ना जाएं, दोनों आपस में लड़ाई ना कर बैठे। बाकी सोनपुर मेले में पूरा दिन जो घोड़ों का बाजार है या फिर अलग अलग जानवरों का वो जमा रहता है। रात के समय थिएटर का रंगारंग प्रोग्राम होता है। इस बार बहुत विशेष व्यवस्था है, वहां पर सीसीटीवी कैमरा वगैरह रहता है। लेकिन इसके बावजूद भी वहां पर मतलब कि कई सारे वीडियो वायरल होते रहते हैं जहां लड़कियों को लोग छेड़ देते हैं, ऑर्केस्ट्रा वाली लड़कियों को वहां पर जाकर पैसा देते हैं। बाकी रात को वहां पर रंगारंग कार्यक्रम हो रहा है, दिन में घोड़ों का बाजार सज रहा है। और आपका इसके बारे में क्या कहना है, सोनपुर मेले के बारे में आप कितना जानते हैं, आप कभी घूमने गए हैं तो आपका अनुभव कैसा है, उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर साझा कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।